तो क्या हाल है मेरे भाइयों, मैं हाजिर हूँ करने वीडियो के साथ और जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में और टाइटल में देख लिया होगा तो चलिए यहाँ पे दिखाता हूँ कि जो आईडीएफसी का one card आता है, जैसे कि आप लोग मेरे स्क्रीन पे यहाँ पे देख पा रहे हैं one card एप्लीकेशन है मेरे पास। तो इसको ओपन करने के बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि जो reward पॉइंट्स इसमें हमको मिलते हैं उसको कैसे आपको कैश में कन्वर्ट करना है। तो चलिए यहाँ पे पहले मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देखिए one card हमारा, तो मेरा फेस आईडी अनेबल है। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो card है यहाँ पे सक्सेसफुली यहाँ पे लॉगिन हो चुका हूँ। तो यहाँ पे बेसिकली अब मैं यहाँ पे करके दिखाता हूँ आपको कैसे होता है। तो अभी देखिए मेरा आउटस्टैंडिंग अमाउंट 9878 है। नीचे स्क्रॉल करूँगा तो पूरा डिटेल्स दिखेगा कहाँ कहाँ मैंने यूज़ किया है। तो यहाँ पे देखिए लास्ट में एक होम का ऑप्शन मिलेगा, उसके साइड में आपको कार्ड्स का मिलेगा, उसके साइड में आपको एनालिटिक्स का मिलेगा, लास्ट में एक ऑप्शन दिखेगा गिफ्ट का, मतलब ये रिवॉर्ड्स का। अब जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए हमारा जो अवेलेबल reward पॉइंट्स है यहाँ पे 2914 है, तो इसे आप रिडीम कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे रिडीम के ऊपर क्लिक कर सकते हैं, यहाँ पे भी कर सकते हैं, और नहीं तो जो आपका पेमेंट हिस्ट्री रहता है वहाँ से भी जाके आपके मतलब जाके पेमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे बेसिकली आपको क्या करना है, आप जैसे यहाँ पे रिडीम के ऊपर क्लिक करेंगे तो मैं यहाँ पे से करके दिखा रहा हूँ। तो अभी मैं बैक जाके दिखाता हूँ। अगर मान लीजिए हमारा जो reward पॉइंट्स है 2914 है, तो आप जैसे ही रिडीम के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप जो भी ट्रांजैक्शन किए हैं, तो अगर वो जो ट्रांजैक्शन आप किए हैं अगर वो एलिजिबल होता है reward पॉइंट्स में कवर करने के लिए तो यहाँ पे हो जाएगा। आप जैसे कि यहाँ पे देखिए पेटीएम में मेरा यहाँ पे देखिए ये फिफ्टी रुपीज़ मैंने यूज़ किया है, तो यहाँ पे देखिए मैं इसको क्या कर, कर मतलब क्या कर सकता हूँ, अपने reward पॉइंट से कवर कर सकता हूँ। तो अब जैसे ही यहाँ पे देखिए इसको राइट में स्वाइप करेंगे तो ये मेरा फिफ्टी रुपीज़ मुझे फाइव हंड्रेड reward पॉइंट से ये करना पड़ेगा। मतलब जैसे ही मैं यहाँ पे स्वाइप कर दूँगा तो ये मेरा जो फिफ्टी रुपीज़ अमाउंट है ये मेरा बिल में ऐड नहीं होगा, ये ऑटोमेटिकली मेरे reward पॉइंट्स के ज़रिए मतलब माइनस हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए इसके लिए 500 पॉइंट्स है, मतलब फिफ्टी रुपीज़ के लिए। अब यहाँ पे देखिए वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ है, तो ये मैंने रिचार्ज किया था। अब यहाँ पे मैं राइट स्वाइप कर रहा हूँ तो one nine nine zero points लगेगा इसके लिए। तो यहाँ पे देखिए आपको इस तरीके से ही अपना जो, आ, जो reward पॉइंट्स है रिडीम करना है। तो यहाँ पे कोई और मेथड नहीं है इसको रिडीम करने का, ये सबसे बेस्ट तरीका है। तो अगर मान लीजिए ये ऑप्शन नहीं आ रहा है आपको, तो आप कुछ दिन का इंतज़ार कीजिए, ये आपका जो redemption जो reward पॉइंट्स रहता है वो एक्सपायर नहीं होता इतना जल्दी। तो आप जब भी रिडीम मतलब जो भी छोटा अमाउंट रहेगा वो आपको ईजिली यहाँ से रिडीम कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं करके दिखा देता हूँ। तो अभी मेरा देखिए 2914 है, तो मेरे हिसाब से टू नाइन वन फोर है, मतलब मेरा यहाँ पे दोनों जो पेटीएम का है और ये पेज़ैप का, दोनों का मैं यहाँ पे ये करा सकता हूँ, मतलब इसमें माइनस करा सकता हूँ। तो यहाँ पे मैं करके दिखा देता हूँ आपको। तो यहाँ पे देखिए मैं ऐसे क्लिक किया, जैसे स्वाइप करूँगा तो देखिए रीपे दिस ट्रांजैक्शन यूजिंग, तो यहाँ पे मेरा जो अमाउंट रहेगा आउटस्टैंडिंग अमाउंट उसमें माइनस हो जाएगा ये। तो यहाँ पे देखिए जैसे ही रिडीम नाउ के ऊपर मैं क्लिक करूँगा तो हमारा देखिए यहाँ पे 199, अ, जो रुपीज़ है हमारा 1990 पॉइंट से यहाँ पे माइनस हो चुका है। तो हमारा जो टोटल आउटस्टैंडिंग अमाउंट था नाइन एट था, अभी नाइन सिक्स हो गया है। तो इसके ऊपर डन करते हैं तो 9676, तो मैं फिर एक करके दिखाता हूँ। तो 9676 है, तो यहाँ पे देखिए हमारा वो वाला पॉइंट्स हट गया है। अब यहाँ पे देखिए हमारा 500 पॉइंट्स का है, इसको भी मैं करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए 9676 पहले का है, अब जैसे ही रिडीम नाउ के ऊपर क्लिक करूँगा तो फिफ्टी रुपीज़ इसमें माइनस होकर आ जाएगा 9626। तो इस तरीके से आपको अपना जो redemption है उसे रिडीम करना है। अभी देखिए मैं बैक जाके दिखाऊंगा तो मेरे पास 2900 कुछ पॉइंट्स थे और यहाँ पे देखिए अभी मेरे पास फ़िलहाल four two four reward points हैं। तो यहाँ पे redemption हिस्ट्री आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, 249 है मेरा redemption हिस्ट्री। तो ये 249 रुपीज़ है मेरा। अगर आप इसको पॉइंट्स में देखना चाहते हैं तो आप पॉइंट्स में भी देख सकते हैं। तो इस तरीके से अपना जो one card one credit card आता है उसका रिडीम करना है जो reward पॉइंट्स होता है। तो एक वीडियो मैंने और बनाया था कि कैसे रिडीम करते हैं, लेकिन वहाँ पे मेरे पास कोई ट्रांजैक्शन नहीं था, इसके लिए मैं दिखा नहीं पाया। तो इस वीडियो में मैं बाकायदा आपको दिखाया हूँ कि कैसे आपका जो reward पॉइंट्स है उसे रिडीम करना है। अगर आपको कोई डाउट है, सवाल है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो बने रहे हमारे चैनल पे। हम मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।